और नमस्कार दोस्तों मैं हूँ श्यानलकुमाराम स्वागत है आपको अमेरे चनल में आज हम आपके लिए बहुत इंपॉरिंट वीडियो लेकर आएं कि अगर कोई आपको पीछे से ऐसे करके हग कर लेता है फिर आप क्या करेंगे किस तरह से उसको बचाएंगे तो चलिए स फिर से ये ये और वान और वान अनकाला लल्लू ऐसे और से ऐसे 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 और ऐसे ऐसे गर के हग करता है ठीक है पहले हम इसको होल्ड कर लेंगे उपर के हाथ को यूज़ करना है ऐसे एल्बो से मारा मारने के बाद ये हाथ को होल्ड करते हुए इस तरफ गए और ये यस हाथ को पूरा पेट के पास में ऐसे लगा कर रखेंगे और तोर देना है पूरा ठीक है अब इस side से हम आपको करके दिखाते हैं ऐसे हैं ऐसे hold किया इस हाथ को हम पकड़ेंगे राइट हैंड से attack करेंगे और फिर इस हाथ को यहां से हम घुमाते हुए one पूरा attack करेंगे और इस हाथ को ऐसे करके गुमाते हुए करेंगे यह यहां से हमको पकड़ना है पहले elbow को attack फिर गुमाते हुए यह हाथ को पूरा दबाते हुए देखो हाथ का क्या पोजिशन है इस तरह से यह जो elbow है यहां पर अपने chest के पास लगाना है रहा है और इस हाथ को जैसे भी पकड़े ऐसे पकड़े यहılar इस चाहा है यह फे qi को पकड़े के पीछे के तरफ से इस्ट्रेच करना है यहा हम को पहले के इल्बो के face में मारना है फिर ये घूमते हुए ये घूमते हुए इस हाथ को यहाँ पर रखेंगे और फिर आपको मैं इस side से दिखा लता हूं इस हाथ को यहाँ पर हम पकड़ते हुए ये हाथ जब लेकर जा रहे हैं तो इस हाथ का जो देखिए elbow का position किस तरह से है और ये पूरा ऐस करके चांपना है हमें और अगर हमें position मिल गया तो इस तरह से हम लॉग भी कर सकते हैं तोड़ भी सकते हैं ठीक है तो दोस्तो ये था आज का technique आपको practice करना है इसका practice करके आप मुझे instagram में send कीजिएगा फिर मैं देखूंगा कितना अच्छा perform कर पाए तो मिलते हैं अपनी वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जुरू बताएं वीडियो को लाइक कर दें अपने दोस्तों में शेयर कर दें और अगर आप हमारे चैनल पर नहीं है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें ठाटा बाई और स्टाइब कर लें